खौत जो आज अपन स्सार्ट करें हैं फाइलों सिलएंड रेटा ओके फाइलों सिलएंड रेटा इसका दूसरा नाम क्या है निटे एरिया क्यों कि इसके अंदर एक केविटी प्रजेंट होती है और उस केविटी का नाम है सिलेंट्रों की प्रजेंच के कारण इसका नाम क्या पड़ा सिलेंट्रेटा सिलेंट्रेटा नाम क्यों बड़ा क्योंकि इसके अंदर एक सिलेंट्रों गोहा पाए जाती है और उस गोहा की प्रजेंट्रेटा बड़ा और निदेरिया क्यों बड़ा क्योंकि इसके अंदर क्या प्रजेंट होती है दंसकोशिका है इसको आप निडोब्लास्ट सैंस भी ब तो नीडोब्लास प्रजेंट इस और इसी के कारण इसको क्या भूते हैं निड़ेरिया दंसकोशी का नाम नी यह तो नीडोब्लास लिखा हूआएगा तो आपको ध्यान दगना है ठीके इसी की कारण इसको देड अब जन्तु कहां प्रजेंट होते हैं इस लेंड़ेटा के जन्तु होते हैं वों मोसली कैसे होते हैं यह से जन्तु समुद्री कैसे होंगे समुद्री होते हैं तो तो सिलेंटरा के जनतु होते हैं समुद्री लेकिन कुछ ऐसे जनतु होते हैं जो कि कहां पाइधा थे यहां पर कौन हो गया दिकान कुछ कैसे होते हैं अलबन जली होते हैं जैसे हाइड्रा ठीके अलबन जली होते हैं और उसको पन क्या कहते हैं एक्जांपल हाइड्रा क्लियर अब हाइड्रा आपको दिखा भी देंगे यह देखलो आप हाइड्रा भी दिखा देंगे एक बार म कि इसका सारी इक संभथन किसे बना दा इसका सेल के बाद क्या आफा है तिशू इसका इनका सारी इक संभथन कौन सा हुआ तिशू तो बोडिय और जीशन के बेना उतकी प्रकार का शारे दी कसमें हैं उतकीय प्रकार का करें है एक सिंद्ध ने अलब जली है अनीमल कौन है था फीचर क्या है कि इसमें तीसरा सम्मिति कौन सी है अरियर सम्मिति सम्मिति कौन सी है अरियर और परिविरा में कौन सी थी वापस में रिमाइंड करा रही हो आपको परिविरा में कौन सी थी और सम्मिति और इसमें कौन सी है अरियर सम्मिति कि लिए इसमें Radial Symmetry प्रजयन्ट रजेंट होती जब जन्तु को केंद के किसी भी अक्षश से काटा जाता है तो उसके 2 बराबर भाह हो जाते है यहाद रखना किसी भी अक्षश से इसको काटा जाएगा तो इसकी क्या हो जाएंगे दो बराबर भा हो जाते हैं, यसको अपन अरिये सम्विति क्याते हैं अरिये सम्विति पर जाएं Next, 2 स्थरी होते ही हैं कितने स्थर हैं? दो स्थर, 2 स्थरी हैं कौन गोन सी 2 स्थर होते हैं? एक outer, Aector एक्टोडर्म और इनर एक्टोडर्म ठीक है और इन दोनों की बीज और फेरा भी नहीं आशा था ग्रीज तरी बाहर पिनेकोडर्म बंदर कोई नोडर्म तो इन दोनों की बीज क्या प्रजान्ट होता है इन दोनों की बीज नॉन सैलूलर कोशिके या अकोशिके मेजोगिलिया प्रजान्ट होता है क्या प्रजान्ट है इन दोनों की बीज मेजोगिलिया वहां क्या प्रजान्ट है परिविरा में मेजनकाइब प्रजान्ट है यहां मेजोगिलिया प्रजान्ट होता है क्लिए तो यह इसका component feature, next, concern component feature इसका, gastro-vascular cavity, sylentron और gastro-sylentron का ही दूसरा नाम क्या होता है बच्चों, सिलेंट्रॉन और ॥ा था इसको क्या में लिचे जटर वाहिनी भूहं और फाले ईसका क्या होता है इसको क्यों बोला जठर वाहिनी क्योंकि यह क्या काम करती है यह दोनों क्याकि आपके लिए दीक और अंगी शे grounded वाह पाचन भोजन का पाचन और फिर बोजन का वितरन पचेवे बोजन का वितरन करती है इसको इसको कहते हैं ऌने इसमे सिर्फ माउथ प्रजेंट होता है है ऐनस के विद्ध माउथ कि मुख प्रजेंट होता है जाने अनुपस्ति इसलिए किस ना है हो गई है बॉलाइंड सैक का मतलब जब केवल जैने के लिए एक फॉर प्रजेंट करता है इसलिए इसको ब्लाइंड से टाइप कहते हैं के लिए नेक्स कैसा होगा पहले एक्स्ट्रा सर्लर पाचन कैसा होगा एक्स्ट्रा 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 ठीक है, next next function क्या हुआ है, इसके अंदर सबसे पहले देखो इसमें श्वशन और उक्सर्जन शरीर की सतय से होता है को इंपोर्टन करेक्ट्र में यह है, श्वशन वा उक्सर्जन body surface से, शरीर की सतय के द्वारा विशन प्रोसेस के द्वारा होता है ना, उसर्जन शरीर की सतय के द्वारा होता है इनमें दो form प्रेजन होती ही बच्चों, देखो यह हाईड्रा है हाईड्रा क्राक कैसा है, इस फ्रैस वाटर स्पंज होता है और इसमें जो conical आपको दिख रहा है नहीं उभार जासा सरचना, इसको पन क्या कहते हैं इसको क्या कहते है इस परशक या टंटाकिल्स कहते हैं इस फ्रैस परशक प्रशक प्रजेन्ट होता है हाई पो स्टों, conical shape होता है, शंकुअकार का होता है उस पर माउथ प्रजेन्ट होता है नेक्स डाइग्राम अपन देखा है, यह तो बाद में दिखेंगे ए एकजांपल पहले अपन दिखेंगे, इसके फॉंग की दो रूपो में प्रजेन्ट होता है सिलंट sino के थो फॉर्म होती है स्िलंटोगे सिलंटके जन्तू होते हैं इंपर fibre रिगशा iOS फोली çünkü स्थी जनलली क्या होता है उन्हें से एक IPS कोंसी तो इसलिए इसमें आपको उसके बारे में नहीं बता रही जदा तो इसलिए मैं अब जसी ही ओवेलिया है कि इसांपल या कोन नहीं नहीं कोई लग्या में भी इस नहीं यह पॉलीप अभश्त का סने होते हैं ну आईकसिए शिलंड़िकल ऑबनाकार होता है और यस पॉलिप कैसी स्थान बद होते हैं है में जिसको क्या Hermes साइसाइल या इस्टान दूसरा और इस पॉलिप के द्वारा कौन सा रिप्रोड़क्शन होता है एसच्छल यानि हंख जनन होता है तो पॉलिप कैसी हमस्ता बेलना का युद द्धाब नमबर बर नमबर तो कैसी है स्थानबर सैसाइल ओर नमबर तीन सैसाइल के लग तीसे है कौंड सा करक्डर है इसके अंदर कि इसमें इसके द्वारा अलेंगिक जनन होता है कौन सा जनन हो रहा है अल्यांग तो तीन कोश्ण यहीं से बनते हैं ओर मैडूसा किस में पाई जाती है वस्ता तो फाइलम सिलंड़ेटा खुण पाउलिप और मैडूसा और यह एबल फाइलम छी के अकार की सरचना होती है यह स्वतंत्र जीविर रहा है और इसके दौर यह लेंगिक जनन यानि सेक्च्छल रिप्रडक्शन होता है तो यह दूसरा को ने मैं जुषा कैसा स्ट्च्चर है मैं डूसा के बारे में अपन पढ़ते हैं जुषा कैसा है छत्री के आकार का यानि छत्री नुमा मीस अंब्रेला शेख ठीक है दूसरा फ्रीज्वी मीन जनन होता है लेंगिक जनन होता है तो यह इसकी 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 द्वारा होना है मैं डूसा कैसे शेफ की चत्री नुमा कार की और मैंडूसा काउन सी स्वतंत्र जीवी तो जिन अनिमर्स के अंदर हैं ना सिलेंड्रेटा की जिन जन्तों के अंदर दोनों अबस्ताएं होती है पॉलिप और मैडूसा उनमें पीडी एकांत्रन पाए जाता है इसलिए सिलेंड्रेटा का मुख्य लक्षन क्या है कि इसमें सिलेंड्रेटा के जो एट नमबर दा ना उसके बाद 9 कि इसमें सिलेंड्रेटा में पीडी ए आंदत्रन पस्ट कर एक हो और सब्रगार के पेड़िये कांत्रन को हम क्या कहते है किसे दीली कांत्रन क्योंकि आपने दिक अधर अधर उगा मोर्थ में पड़ा होता है कि उसमें क्या हता है ऐसे उन्में ऑफ में किस तायप और इसको यह आप जब देखते हो प्लांट के अंदर कि एक अवस्था होती है है दूसरी होती डीपलोट याने अगोडित दीगोडित इस तरीके से उमें प्रिडियंग चलता जाता है लेकिन यहां पर यह इसमें दौनों अवस्ता है यानि अलेंगी और लेंगी अलेंगी किसके दारा přाई पालिबूब प्लिफा जैन की दोरा कि माथमीं ऊvery कि लींगी fase यहां पर दिदानों धृणी च जीज आपको फिर्द होता हैं कि यह इंदर कैसे होते हैं दोनों की दौनों तो कि दोनों अवस्थाएं कैसी हैं दी गूरित हैं अब इसके अंदर कैंदे कुछ वर जॉट्स प्रजेंटम जैसे जनन करने का म करें गेस्ट जॉटिलग का मोढ़ी और डॉक्टालो जॉट्विय्स पॉट्वटियूट जॉट्वियूट सब्सक्राइब तो इन में कई प्रिकार के जॉइट्स पाए जाते इसी लिए इन में क्या होगा इसके अंदर लेवर ओफ डिवीजन याने श्रम विवाजन पाए जाता है तो फाइलम पॉरिफेरा के इन वो कि एक और मुख्य लक्षन क्या हुआ इसमें श्रम विवाजन उपस्ति लेवर ओफ डिवीजन प्रजैंट होता है और लेवर ओफ डिवीजन के लाब कई रूप प्रजैंट होते ना आपने देगा पॉले मैंडूर्सा काई फॉर्म्स होते हैं इसलिए इसमें प्रजेंट है, बहुर उप्ता प्रजेंट हो दिये है, ठीक है, Fertilization, external और internal दोनों हो दिये है, निशेचन, दोनों, external भी और internal भी, ठीक है, इदे को एब बुर्दगीज, man of war, भी आपको एक जम्पल बताऊंगी, इसके, ति इसके बाल, next कौन सा हो आख, कि इनमें development indirect, because indirect, indirect का मतलब, लार्वा अवस्था present, development indirect, indirect का मतलब होता है, लार्वा अवस्था present, कौन कौन से दो लार्वा है, यानि लार्वा present होते हैं, लार्वा, उपस्तित कौन कौन से दो लार्वा है, एक तो इफायरा लार्वा, जो की जैली फिसका है, और एक प्लैनूला लार्वा, इफायरा लार्वा और प्लैनूला लार्वा, ये कैसे होते हैं, उभैलिंगी, याने मेल और फीमेल जन्नाग, एक ही जञ्जू के अंदर फ़स्तित होते हैं, अब इंका धारण देखते हैं, देखो-उषक थारण कौन कौन से अधारण है तो पहला यह हुआ अलम झोर की तूसे जैली छैली पिश यह क्याता है यह बिल्कुल पारदर्सी होती है इससे लिए इसको जैली मिस्फिह क्या एंधित है इस रूप में डिया है अंबरेला शैप क्या कर विस इसको जनली के ाुरीलिय और विया का ही दूसरा नाम चैलीफिश है एक्जाम्पल लिखती जाओंगी और यह ओवेलिया को सीफर बोलते हैं सीफर है ना नेक्स एक्जम्बल यह देखो कौन सा फाइसेलिया इसको पुर्दगीज मैन ओवार याने पुर्दगाल का लड़ा को युद्धा बोलते हैं क्यों क्योंकि इसमें बहुत सारे जॉइट्स होते हैं और उसके द्वारे क्या करता है इसमें अटेक करने का काम करता है इसलिए आसब क्यों होते हैं और एक यह ए डेमिवान और और यृण सिया कुछ खौट क्या होते हैं स्लिए penthouse कर दीमर की चानों तो कुछ जन्थे में किसका डिंपॉजिजिशन है कैल्सियुम कुछ जन्थे में का डिंपॉजिशन होता है संग्रेल या डिंपॉजिशन होता है जिसे क्या कहते हैं जिसे कोरल कहते हैं कोरल कि जब चंतूं के चारों तरफ केल्सियम काबोनेट का डिपोजिशन होता है तो उसे हम क्या कहते हैं कोरल आगया तो आप से कोई पुछी का पता कोरल किसमें प्रेजेंट है तो आपको ध्यान लगना है किसके अंदर प्रेजेंट यह प्रजान्ट है किसमें कि सिलेंट्रेटा में एक चीज और बताऊं बहुत बहुत इंपॉटन चीज रहे गई कि फाइलम् सिलन्टेटा के जन्तुओं में सबसे पहले निरोन की खोज की गई अगर आप से कोई मुझे तंत्रिका जालक के रूप में प्रजाइंट होता है किस रूप में प्रजाइंट होता है तंत्रिका जालक के रोग में तो शिलंट्रेटा के जन्तुओं में सबसे पहले नर्वस सिस्टम की पोज गें सबसे पहले निरोन की पोज निरोन काहा देखे गए निरोन सिलंट्रेटा में देखे यानि नर्वस सिस्टम काहा देखा गया इनका जो दंत्रीका तंत्र होता है तंतीर का तंत्र का तंत्र होता है तंत्री का जालक ना बहुत इंपोर्डेंट चीज है तो यह इसके है एक बार अपने वापस रवाइच कर लें ओके ओ यह ईस वन रिम सिलेंटरिटा बाते है जियन डूसरा नाम है और यह कम क्या आता है यह काम करों है請 कर turbines पर यह रहे दिखो यह यह फूरा निदो ब्लात सेल्स निमाटोसिस्ट सेल्स यह रही पुरी नवेटोसिस्ट ब्रजेंट ब 18 countries चैंते इसको के दीं और उस निडोई साइड के अंदर निडोब्लास के इस निडोई रही निडोई साइड के अंदर निमैटो इस्ट इस्ट सुरूक एस इस और इंगा काम क्या होता है इस निमाटो भ्लास व किन नीडो भ्लास सेल का काम क्या है नीडो भ्लास और रॉनंह irrサ्ट ऑ्ल्क्रूज्सी। कि इनको दन्स कोछो काई करते है ना ये क्या काम करती है ये चिपकने में सांकτοिक्षा में और में और साक्राइख स्वायर कर से ने ने इनडर जाता है क्या नो सकतिकंत करने काम वह करते हैं जाते हैं यंदे पढ़ाच पाई जाता है कि या इन handlar और सुरक्षावा आक्रमन का काम करती है क्लियर और दूसरा क्या काम करेगी प्रेप शिकार को भीहोश या अचेत करने में काम करती है ठीक है अचेत में भीहोश करने में यह फंक्शन है इसके इस इनेमेटो सिस्ट के अब इसको वांपस से पढ़ लेते एक वाह स्कौन खर लेते हैं क्या है उत्सक्तरशियं अव्य बशाणह कैसे होते हैं मैरें में समुदन में धायाते लेकिन कुछ जल्दू फ्रैस वाटर में होते हैं जैसे हाइड्रा सम्मित उतके सारी दिख संग्ट है नहीं सरीर किससे बनाएं टिसू से सिमेट्री कुम सी है और यह सम्मित एस हिलोमेट भी होते हैं द्वीस तरी है एक और लिख लेना एस हिलोमेट आदेह गुई है ना जाकोशि के या मिजो के लिए पए जाता है सिलेंट्रोन या दूसरा नाम क्या है गैस्ट्रो वास्कूलरं केविटी कि प्रजन्ट और सिलेंट्रोन मुलत कि यह 1000 संबं चारे करतें uh あ अनस आप्सेंट याद रखना नहीं पाई जाता इसलिए माउथि यह कार्य करता है जब एसा होता है तो उस थाइप को पन कहतें प्लाइन सेक्ट किलिए पहले अक्सरीलर नाइजेशन होता है फिर इंटराइस healthy क्यासा होगा इंट्रसेललर डाइजेशन होगा फिर इनमें श्वशन और उटसर्जन शरीर की सतय की द्वारा होता है ठीक है नाक्स इसका मेंट फीचर्स यह देखो यह पॉलिप और मैंडूसा दो प्रकार की फर्म्स प्रजंट होती है जिसमें से पॉलिप कैसी है सथान बद्त और किसके द्वारा कौन सा जनन अंब्यला सेप प्री लिभींग और इसके द्वारा कौन सा जनन ओता है लहेंगिक जनन जब इसे जिनमें सिलेंटेट जनतों में पॉलिक और मैधुसा आए अबस्था पाई जाती है ने एक लैंगिक तो इसको कहते हैं पीडेक यानि सिलेंट्रेटा के जनतुओं में क्या प्रजेंट है बहुत इंपोर्डेंट करक्टर है इसमें प्रकार की प्रकार की प्रकार को क्या कहते हैं न Sans प्रजेंट इसके अलगलग टाक्टी ने इन में उलगलग अश्रम विवाजन प्रजेंट है इसके लावा क्यों प्लैनला किसका होता ही हुवेलिया औरिया का और यह और लिया का लारव है दिखा और ले मतल। चैली फिश अभी लिखा देगे। और फ्लैनुला ठीट मैने उवेलिया का लारबा है। अगलमी चनतों मेल ओफी मेर पॉजेंट होते हैं। और कुछ चनतों Тутरह किसका डिपोजीसन होताई 有 केंसियम कावोनेट काै और ऐसे अनिमल को अपन कहते हैं और सबसे इंपॉर्णन चीज जो है वह यह कि नियुरॉन की खोज याने तंत्र का तंत्र सबसे पहले कहां देखा गया तो यह बैरी वैरी इंपॉर्णन यह कहां देखा गया और वह किस रूप में प्रजेंट होता है अब कुशन ऐसे भी आ यह बहुत इंपोर्टन और इसके लाब एक्जम्पल उधारण उधारण में आपको बताई चुकी है अभी अपने देखा था वापस दिखा देती हूं ओवेलिया का दूसरा नाम क्या है सीफर ठीक है ओके दूसरा औरीलिया औरीलिया किसको कहते है जैली फिश अभी आपको डाइग्राम से सारा दिखा देते हैं औरीलिया जैली फिश इसका दूसरा नाम क्या है जैली फिश के लिए बिलकुल पार्दर से जैली के समान होती है य ये फर्स ये सेकेंड और ये तीछा सी एनिमोन या अडम सिया ठीक है इसके इलाबा कुन सा होता है एक और एक जम्पल ये बताई दिया नेक्स एक जम्पल और कौन सा है पैनेटुला पैनेटुला को सी पैन कहते हैं सी पैन समूदरी कलम्ब ठीक है और हाईडरा आपको पताई ये हाईडरा फ्रेस पाटर मेरेनी जली है इसके अंदर नीडसाइट पाए जाती है नीडसाइड ये नीडसाइड गरेनेट सिस्ट प्रजंट रॉती है इनका काम क्या है चिपकना सुरक्षा और आक्रमन करने का काम और शिकार को अच्छेत करने का काम इज आल्सो इंपोर्टेंट बिकॉज इस अब इसके सबके डाइग्राम का एक्जाम्पल में आपको निखाती जाती है लेखते जाओ यह हाइड्रा पता चुकी हुए हाइड्रा कैसा है प्रेस्वेटर रेस्लेंट रेट है ठीक है दूसरा कौन सा है यह जैली फेश जैली फेश अम्रेला जैसी होती है पर पार्दर सी होती है नेक्स यह ओवेलिया जिसको सीफर कहते हैं और इसमें पॉलिपॉर मेटुसा दोनों अबस्ताय रहती है यह फाइसेलिया एक और पाइसेलिया पुर्थगाल का लडाकु योद्दा क्यों होते हैं? क्योंकि इसमें कई प्रकार के चॉइट्स होते हैं वो अलग-अलग अटेक करने में काम आते हैं तो एक और इंपॉर्डेंट कौन सा हो गया? फाइसेलिया पुर्थगाल का लडाकु योद्दा तो यह फाइलव कम्प्लीट हुआ कौन सा? सिलेंट्रेटा पुर्थगाल का लडाकु योद्दा पुर्थगाल का क्यों होते हैं? क्योंकि इसके जो टोप था वो कैसा था? पुर्थगालियों के समान था है ना इसका जो शेप है ना यह दिपाब यह जो शेप है यह पुर्थगालियों के टोप के समान था इसलिए इसका नाम पुर्थगाल का लडाकु योद्दा पड़ा ठीक है? ठीक है? क्लियर? ओके? thank you, thank you very much